हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सब लोगों का एक नए वीडियो में Resourceuppsc के चैनल पर। तो इसके जो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती है या आर्ची जो भी एग्ज़ाम है जो पहले हो चुके हैं, तो उसके जो प्रैक्टिस पेपर है हम उनके वीडियो देख रहे हैं और प्रैक्टिस को अपनी मजबूत बना रहे हैं, ठीक है। तो चलो आज जीएस का पोर्शन देख लेते हैं। देखिए ये हमारा सैम्पल पेपर फर्स्ट है और ये आपका सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत के शिक्षा केंद्र विक्रमशिला महाविहार को स्थापित किसने किया था? ऑप्शन ए कुमारगुप्त ने, बी हर्षवर्धन ने, सी धर्मपाल ने या डी लक्ष्मण सेन ने। तो अब आपको बताना है, और वैसे भी ये टॉपिक करंट में अभी चर्चा में ही था। तो बिहार प्रांत के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला नालंदा, ठीक है, के ही समान एक ख्याति प्राप्त शिक्षा का केंद्र रहा है और इसकी स्थापना पाल नरेश धर्मपाल ने की थी, ठीक है, या करवाई थी। तो आंसर आपका अगर बात करें कि किसने की थी, तो धर्मपाल ने इसकी स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि भारत में चिश्तिया सूफी मत को किसने स्थापित किया? ऑप्शन फर्स्ट ख्वाजा बदरुद्दीन ने, बी ख्वाजा मोइनुद्दीन ने, सी शेख अहमद सरहिंद ने या डी शेख बहादुद्दीन जकारिया ने। देखिए शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने चिश्तिया सूफी मत को स्थापित किया था और ये मोहम्मद गौरी के समय ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में भारत आए और अजमेर में अपने खान खानकाह की स्थापना की। तो आंसर की बात करें तो बी हो जाएगा आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन ने। बाकी कुछ चीज़ें और डिटेल में दी हैं तो मैं पीडीएफ भेजूंगी तो आप पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। कह रहे हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट है कि अकबर की इच्छा अनुसार किसने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? ऑप्शन है अबुल फजल, बी अब्दुल कादिर बदायूनी, सी फैजी या डी अब्दुल रहीम खाने खाना, ठीक है। तो आपने कहीं ना कहीं इसको पढ़ा ही होगा और ये क्वेश्चन खूब आता है, ऐसा नहीं कि ये पहली बार आप देख रहे हैं, ये बहुत आता है क्वेश्चन, खूब पूछा जाता है। तो बात करें अगर यहाँ पर हम, तो देखो अब्दुल कादिर अब्दुल कादिर बदायूनी ने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था और बदायूनी अकबर को कोसता था क्योंकि अकबर के कारण उसे हिंदू देवी देवताओं के नाम लिखने पड़े। तो बी यहाँ पर कह रहे हैं अब्दुल कादिर बदायूनी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर आया था? ऑप्शन फर्स्ट है William Hawkins, B William Finch, C Petra della Villa and D Edward Terry. तो जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर आया था, जहांगीर के दरबार की बात हो रही है, ठीक है। सोलह सौ आठ ईस्वी में इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में कैप्टन विलियम हॉकिंस सम्राट अकबर के नाम पत्र लेकर आए थे, ठीक है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा आपका विलियम हॉकिंस। नेक्स्ट कह रहे हैं कि अंग्रेजों के साथ किस समझौते के बाद गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को वर्ष नाइनटीन थर्टी वन में बंद कर दिया गया था? Option A Gandhi Irwin pact, B Gandhi Wavell pact, C Gandhi Linlithgow pact and D Gandhi Mountbatten pact.
तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को क्यों रोक दिया था गांधी जी ने, वो यहाँ पर क्वेश्चन है इनका। तो अगर बात करें तो देखो, गांधी इरविन समझौता के बाद गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को वर्ष 1931 में बंद कर दिया गया था। गांधी इरविन संधि का मुख्य उद्देश्य भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को लंदन में गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजी करना था। तो आपका क्या यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा, वैसे मैंने जब बता ही दिया है तो आपका ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट कह रहे हैं कि कानपुर में 1857 ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन है Bahadur Shah, B Nana Saheb, C Shah Mai and D Maulvi Ahmadullah Shah. तो ये बताना है यहाँ पर। तो कानपुर में 1857 ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व तो नाना साहेब ने किया था। बहुत सिंपल है, ज़्यादातर क्वेश्चन में खूब आता रहता है, तो आपको आइडिया हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट कह रहे हैं कि विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार में पाया जाता है, ऊंचा ज्वार डैश डैश में पाया जाता है। ऑप्शन है भारत, बी चीन, सी कनाडा एंड डी रूस। तो ये आपका ज्योग्राफी से हो गया, वर्ल्ड ज्योग्राफी कह सकते हैं। तो दुनिया में सबसे ऊंचा ज्वार यानी कि फंडी की खाड़ी कनाडा में पाया जाता है और इसकी ऊंचाई 15 से 16 मीटर तक होती है। चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षक शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने तथा गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। तो नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि टाइड किसे कहते हैं, है ना। तो आंसर की बात करें तो सी हो जाएगा हमारा कनाडा। कहाँ पर आता है डैश डैश में, तो कनाडा में, ठीक है। क्वेश्चन हमारा कि पृथ्वी के निम्न में से किस परत में वायुमंडलीय ओजोन परत अधिकतर केंद्रित है? ऑप्शन है क्षोभमंडल, बी मध्यमंडल, सी समताप मंडल या डी वायुमंडल। तो बात करें अगर यहाँ पर हम, तो समताप मंडल में ओजोन परत का अधिकतर संकेंद्रण, ठीक है, अधिकतर संकेंद्रण पाया जाता है, यानी कि मात्रा पाई जाती है। पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति प्राकृतिक एवं मानवीय, जैसा हम लोग जानते हैं कि पराबैंगनी किरणें आती जो हमारे स्किन के लिए कितनी हार्मफुल होती हैं, है ना। तो उन्हीं चीज़ों से बचाव के लिए समताप मंडल में पाई जाने वाली ओजोन परत मानवीय जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, जो सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरण को रोकती है। तो इसका क्या यूज़ होता है, तो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरण को रोकती है। और आंसर क्या हो जाएगा, तो विच मीन्स कि सी ऑप्शन हमारा सही है कि भारत का सबसे बड़ा पेट्रोल रसायन कारखाना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है गुजरात में, बी पश्चिम बंगाल में, सी असम में या डी तमिलनाडु में, ठीक है। ये बताना है, नाइन नंबर क्वेश्चन पे हम आए। तो पेट्रो रसायन वे रसायन तथा यौगिक हैं जो पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, नेफ्था, एल्कोहल तथा कैल्शियम कार्बाइड से तापीय तथा उत्प्रेरक भंजन, ऑक्सीकरण तथा हाइड्रोजनीकरण आदि द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। इन रसायनों का प्रयोग सिंथेटिक रेशों, प्लास्टिक, सिंथेटिक रबड़, रगड़ने मतलब रंगने के पदार्थ, कीटनाशक औषधियों के कारण, तो ये सारी चीज़ें आपके पेट्रो रसायन में आती हैं, ठीक है। तो अगर बात करें कि जो क्वेश्चन का आंसर पूछ रहे हैं कि किस राज्य में स्थित है, तो ये आपका पेट्रो रसायन यहाँ पर गुजरात में हो जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं कि नाथुला दर्रा जिन देशों के बीच सीमा पार व्यापार के लिए पुनः खोला गया वह भारत और डैश डैश है। ऑप्शन है बांग्लादेश, बी चीन, सी भूटान एंड डी नेपाल। तो अगर बात करें यहाँ पर तो नाथुला दर्रा दर्रा आपका सिक्किम राज्य में स्थित है और वर्ष 1962 में भारत चीन युद्ध के बाद इस मार्ग को बंद कर दिया गया था, है ना। तथा 44 वर्ष के बाद इसे वर्ष 2006 में पुनः खोला गया। तो बी ऑप्शन आपका हो जाएगा के लिए खोला गया वह भारत और नाथुला दर्रा जिन देशों के बीच सीमा पार व्यापार के लिए पुनः खोला गया वह भारत और चीन है, ठीक है। किसके लिए खोला गया? तो भारत और चीन के लिए। नेक्स्ट फिलहाल क्वेश्चन है हमारा कि विश्व का सबसे बड़ा जल पोत विखंडन यार्ड कहाँ स्थित है? ऑप्शन है गुजरात में, बी महाराष्ट्र में, सी ओडिशा में या डी तमिलनाडु में। तो बात करें अगर यहाँ पर हम तो विश्व का सबसे बड़ा विखंडन पोर्ट की बात करें अगर, तो विखंडन यार्ड, ठीक है, पोर्ट नहीं सॉरी, विखंडन यार्ड गुजरात राज्य में स्थित है। तो इस तरीके से आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा आपका गुजरात। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति को पद की शपथ दिलाता है? पॉलिटी पढ़ाई होगा। ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष, बी राज्य राज्य के मुख्य न्यायाधीश, सॉरी भारत के मुख्य न्यायाधीश, सी भारत के प्रधानमंत्री या डी भारत के उपराष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है, है ना? राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो बहुत सिंपल है, कहीं भी पढ़ा होगा तो भारत के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं वो राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। तो बी हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि वर्तमान में भारत के संविधान में डैश डैश अनुसूचियां, ऑप्शन है नौ, बी आठ, सी दस या डी बारह। तो देखो जब संविधान बन के तैयार हुआ था तब कितनी अनुसूचियां थी, तो आपको बहुत सारे लोगों को तो पता ही होगा, नहीं पता तो आप कमेंट करिएगा, मैं बताती हूँ। अगर अभी बात की जाए कि वर्तमान में इस समय भारत के संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं, तो ऑब्वियसली बारह अनुसूचियाँ हैं, है ना। भारत के संविधान में फिलहाल कितनी है? तो बारह हैं, ये तो नॉर्मल है। विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है, ऑप्शन ए मनीला में, बी वाशिंगटन डीसी में, सी न्यूयॉर्क में या डी जिनेवा में। तो विश्व बैंक समूह में पांच संगठन सम्मिलित है। वो पांच संगठन कौन कौन से हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक बीआरडी, अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद आईडीए, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी, बहुपक्षीय विनियोग गारंटी संस्था एमआईजीए तथा international centre settlement of investment dispute ICSID जिसको बोलते हैं। और इसका जो मुख्यालय है तो बहुत सिंपल है, वाशिंगटन डीसी में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन है कि अदृश्य निर्यात का अर्थ है, ऑप्शन ए सेवाओं का निर्यात, बी प्रतिबंधित सामान का निर्यात, सी अलिखित सामान का निर्यात या डी तस्करी के सामान का निर्यात। तो हमें यहाँ पर बताना कि अदृश्य निर्यात का तात्पर्य जो दिखाई ना पड़े, अर्थात नॉर्मली हम समझ सकते हैं जो चीज़ अदृश्य है वो दिखाई नहीं देती, तो ऐसे निर्यात से जो होता है परंतु दिखाई नहीं देता, सेवा क्षेत्र अदृश्य निर्यात के तहत आता है। तो क्या हो जाएगा? सेवाओं का निर्यात, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से असमानता घटाने का कौन सा उपाय नहीं है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि कौन सा एक उपाय नहीं है। ऑप्शन है न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, बी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण, सी करारोपण एंड डी भूमि सुधार। इनमें से कौन सा कारण नहीं है जो असमानता को कम करेगा, ठीक है। अब यहाँ नहीं पूछा तो ध्यान रखना है, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, करारोपण तथा भूमि सुधार असमानता घटाने के योग्य है, जबकि अर्थव्यवस्था का उदारीकरण असमानता घटाने का उपाय नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा अर्थव्यवस्था का उदारीकरण, यानी कि बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रचंड बेरोजगारी पाई जाती है। ऑप्शन है कृषि क्षेत्र में, बी औद्योगिक क्षेत्र में, सी सेवा क्षेत्र में या डी व्यापार क्षेत्र में।
तो बात करें तो भारत में प्रच्छन्न या छिपी बेरोजगारी आपकी जो पाई जाती है वह कृषि क्षेत्र में पाई जाती है और इसके तहत श्रमिक बाहर से तो काम पर लगे हुए प्रतीत होते हैं, परंतु वास्तव में उन श्रमिकों की उस कार्य में आवश्यकता नहीं होती है। तो किसमें पाई जाती है? तो ऑप्शन ए हमारा हो जाएगा कृषि क्षेत्र में। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक? ऑप्शन है Bank of India, B Bank of Baroda, C Allahabad Bank या डी यूको बैंक। ये भी क्वेश्चन आते हैं। तो इलाहाबाद बैंक भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। इसकी स्थापना की अगर बात करें तो 1865 यानी अठारह सौ पैंसठ में हुई थी और इसका प्रधान कार्यालय कोलकाता में स्थित है तथा पूरे भारत में इसकी चौबीस सौ से अधिक शाखाएं हैं। वर्ष 2020 में इलाहाबाद बैंक का विलय इंडियन बैंक में हो गया था। तो इस तरीके से बात करें तो ऑप्शन सी आपका सही है, इलाहाबाद बैंक। ठीक है, नेक्स्ट है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है? Option A Fatehpur, B Muzaffarnagar, C Mirzapur या डी मुरादाबाद। तो बहुत सिंपल है, अगर देखेंगे तो ये आपका डी ऑप्शन हो जाएगा मुरादाबाद। कह रहे हैं यहाँ पर क्वेश्चन में कि वर्गीस कुरियन को डैश डैश द्वारा राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड एनडीडीबी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। तो ऑप्शन दिए गए हमारे A Lal Bahadur Shastri, B Gulzari Lal Nanda, C Indira Gandhi या डी वी वी गिरी। ठीक है, तो अब बताना है यहाँ पर आंसर। तो वर्गी अगर बात करें वर्गीस कुरियन के बारे में तो वर्गीस कुरियन को लाल बहादुर शास्त्री द्वारा राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड जुलाई 1965 के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। तो इस तरीके से हमारा जो आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, देखिए नेक्स्ट कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस देश ने ग्रेने रोबोटिक्स द्वारा विश्व के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम इंद्रजाल का अनावरण किया? Option A Japan, B Bharat, C चीन एंड डी फ्रांस। तो गेस करेंगे तो हो सकता है आपको लगे कि भारत भारत भी हो सकता है। ठीक है, बात करें तो यहाँ पर देखिए, बात करें इस क्वेश्चन के आंसर की तो हैदराबाद स्थित रोबोटिक्स कंपनी ग्रेने रोबोटिक्स ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एआई द्वारा संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम इंद्रजाल का अनावरण किया। और इंद्रजाल की बात करें तो इंद्रजाल प्रणाली आपकी भारत में विकसित अपनी तरह की पहली प्रणाली है और इस प्रणाली को परमाणु प्रतिष्ठानों और तेल रिंग जैसी महत्वपूर्ण सुविधाओं के साथ साथ बड़े क्षेत्रों में भी मतलब खतरे से बचाने के लिए डिजाइन किया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बी हो जाएगा, यानी कि भारत हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि चीनी लेखक भारत का उल्लेख किस नाम से करते हैं? ऑप्शन है फो कुए की, बी इन तु, सी सी यू की एंड डी सिक्यो पोनो। तो अब बात करते हैं कि इसमें क्या सही होना चाहिए। तो ईसा की प्रथम शताब्दी में ईसा की प्रथम शताब्दी में बौद्ध धर्म का प्रवेश होने पर चीनियों ने भारत के लिए ली एन चू अथवा चू आतु शब्द का प्रयोग किया है, लेकिन ह्वेनसांग के बाद इन इंतु शब्द का चलन हो गया। तो क्या हो जाएगा? इंतु, ये यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी थी? ऑप्शन है असहयोग आंदोलन, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी वैयक्तिक सत्याग्रह या डी भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये खूब क्वेश्चन आता है। 1919 ईस्वी में अविभाजित पंजाब के कालका में अरुणा आसफ अली का जन्म हुआ था और इस जन्म से ब्राह्मण थे, लेकिन इन्होंने अपना विवाह मुस्लिम व्यक्ति आसफ अली से किया था। अरुणा आसफ अली मुख्य रूप से 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ी थी। तो क्या हो जाएगा आपका? डी ऑप्शन हो जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत के उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में यदि उपराष्ट्रपति उपलब्ध नहीं है तो राष्ट्रपति की तरह निम्नलिखित में से कौन कार्य कर सकता है? ऑप्शन है भारत के मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी लोकसभा अध्यक्ष या डी भारत में महान्यायवादी। तो बात किया जाए अगर कि भारत के उपराष्ट्रपति अगर आ, मतलब उपस्थित नहीं है, भारतीय संविधान में प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के कार्य को निर्वहन करेंगे और राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति दोनों के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या दोनों की अनुपस्थिति में भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के पद के कृत्य को निर्वहन करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? ऑप्शन ए केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा, बी पूर्ण रूप से लिखित संविधान, सी एकल नागरिकता या डी स्वतंत्र न्यायपालिका। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि कौन सा इसमें से संघीय लक्षण नहीं है, हो है वो बताना होता तो अलग आंसर रहता, नहीं है ये बताना है। तो सी है आपका कि एकल नागरिकता, ये इसका संघीय लक्षण नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है गुरु हर राय, बी गुरु हरकिशन, सी गुरु तेग बहादुर या डी गुरु गोविंद सिंह। तो बात करें तो सिखों के दसवें एवं अंतिम अंतिम गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की। गोविंद सिंह ने प्रत्येक सिख को केस, कंघा, कृपाण, कच्छा और कड़ा रखना अनिवार्य कर दिया तथा गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु अमरदास, गुरु रामदास, गुरु अर्जन देव यानी कि और सबके बारे में बात की गई है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो डी हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह। आगे बढ़ते हैं फिलहाल। कह रहे हैं कि ज़्यादा ऊंचाई पर सांस लेने में कठिनाई क्यों होती है? ऑप्शन है उच्च आर्द्रता के कारण, बी वायु के कम दबाव के कारण, सी ओजोन के कारण या डी इनमें से कोई नहीं। अब हमें बताना है कि क्या क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर होगा सही। तो पृथ्वी के निकट समुद्र तल से प्रति 110 मीटर की ऊंचाई चढ़ने पर वायुदाब लगभग एक सेंटीमीटर कम हो जाता है और कम होने के कारण, ठीक है, कम हो जाता है, इसलिए ज़्यादा ऊंचाई पर सांस लेने में कठिनाई होती है। पृथ्वी के चारों ओर उपस्थित वायु एवं विभिन्न गैसों को वायुमंडल कहा जाता है और वायुमंडल में उपस्थित वायु हम सभी पर अत्यधिक दाब डालती है, जिसे वायुमंडलीय दाब भी कहते हैं। आंसर क्या होगा? वायु के कम दबाव के कारण, ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाता है।
नेक्स्ट कह रहे हैं कि सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में प्रकाश को कितना समय लगता है? ऑप्शन है बीस सेकंड, बी आठ सेकंड बीस, आठ घंटे बीस सेकंड, सी आठ मिनट बीस सेकंड एंड डी आठ सेकंड। तो बताना है, वैसे नॉर्मल है, सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में प्रकाश को आठ मिनट बीस सेकंड का समय लगता है। तो सी ऑप्शन कह रहे हैं हमारा यहाँ पर हो जाता है सही। निम्नलिखित में से कौन सा रत्न उपरत्न पत्थर नहीं? ऑप्शन है नीलम, बी मोती, सी पन्ना एंड डी माणिक्य। तो बताना है, तो देखो नीलम में एल्यूमिनियम पाया जाता है और यह रत्न पत्थर नहीं है, यह चमकीली धातु होती है। तो इस तरीके से जो नीलम है ये आपका पत्थर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट करें कि परमाणु बम का विकास किसने किया? ऑप्शन है Samuel Cohen, B Wernher von Braun, C J Robert Oppenheimer and D Edward Teller. तो परमाणु बम के बारे में बात हो रही है। परमाणु बम का विकास वैज्ञानिक ऑटो हॉन और स्ट्रॉसमैन ने किया है, लेकिन बाद में जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने ओपेनहीमर ने इसका प्रयोग किया। तो फिलहाल आंसर में आपको जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ही लिखना है, ठीक है, यही टिक करना है, अगर आएगा तो यही सही कह रहे हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से वह कौन, वह ग्रंथि कौन सी है जो शरीर को ताप स्थापी तापस्थ थापी रखती है? अपने ऑप्शन ए पीनियल ग्रंथि, नेक्स्ट है अवटु ग्रंथि, C hypothalamus and D Piyush ग्रंथि। तो बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा हमारा। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है। तो जो पीनियल ग्रंथि होती है अग्र मस्तिष्क के पृष्ठीय भाग में स्थित होती है और ये ग्रंथि ग्रंथि हमारे शरीर के दैनिक लय के नियमन का एक महत्वपूर्ण कार्य करती है। तो बात करें तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका यहाँ पर पीनियल ग्रंथि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अदरक जड़ नहीं है तना है क्योंकि? ऑप्शन है इसमें क्लोरोफिल नहीं है, बी यह खाद्य सामग्री को भंडारित करता है, सी यह मृदा में क्षैतिज दिशा में बढ़ता है एंड डी इसमें गांठें और पोरियां होती हैं। तो कह रहे हैं अदरक आपकी जो जड़ नहीं है तना है, किस कारण है? बात करें तो अदरक जड़ नहीं है तना क्योंकि इसमें गांठें और पोरियां होती हैं। तो क्या आंसर हमारा हो जाएगा? डी हो जाएगा हमारा इसका सही आंसर। नेक्स्ट है कि सीपीयू को पूरा नाम है। ऑप्शन A central pro, programming unit, B central public utility, C central processing unit या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर हो जाएगा वो नॉर्मली सबको पता है central processing unit, C option हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए वैश्विक राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया? ऑप्शन है अमिताभ बच्चन, बी सचिन तेंदुलकर, सी सुनील गावस्कर या डी रिकी पोंटिंग। ठीक है, तो पहले भी हम शायद ये क्वेश्चन देख चुके हैं। बात करें तो बी यहाँ पर आंसर कह रहे हैं सचिन तेंदुलकर, ठीक है। नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता दिवस 2023 की थीम रही। ऑप्शन है राष्ट्र प्रेम धार्मिक विकास, बी एक राष्ट्र एक दल एक नेता, सी राष्ट्र प्रथम सर्वदा प्रथम एंड डी प्रथम देश प्रथम अर्थव्यवस्था। तो बताना कि इसकी थीम क्या रही है। तो भारत का जो सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को मनाया गया। इसकी थीम रही राष्ट्र प्रथम सर्वदा प्रथम, ठीक है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपका राष्ट्र प्रथम सर्वदा प्रथम। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत और किस देश के मध्य त्रिपुरा आखा उड़ा रेल लिंक परियोजना का उद्घाटन एक नवंबर 2023 को किया गया? ऑप्शन है Sri Lanka, B Nepal, C Bangladesh and D Bhutan. तो बात करें यहाँ पर जो क्वेश्चन का आंसर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने संयुक्त रूप से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अगरतला त्रिपुरा त्रिपुरा और आखा उड़ा बांग्लादेश सीमा पर रेल लिंक सहित तीन परियोजना का उद्घाटन किया। तो जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा यहाँ पर फिलहाल सी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन के निम्नलिखित में से किसने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता? ऑप्शन है Shweta Sharda, B Fatima Bano, C Sheynnis Palacios या डी बोनी ग्रेबियल। तो बात करें अगर यहाँ पर हम तो मध्य अमेरिका देश निकारागुआ के सेनिस पलासियोस ने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा सेनिस पलासियोस। नेक्स्ट, अंतरिक्ष में जाने वाली सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री मई 2023 में कौन बनी? ऑप्शन है Rayyanah Barnawi, B Shahbano Begum, C Afreen Jahan and D Nooreen Begum. तो बात करें हम क्वेश्चन की तो रैयाना रैयाना बरनावी अंतरिक्ष में जाने वाली सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई। उनके साथ रॉयल सऊदी वायुसेना के लड़ाकू विमान के पायलट अली अल करनी ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए उड़ान भरी। तो ये आंसर हो जाएगा हमारा रैयाना बरनावी। अब हम नेक्स्ट जो ये क्वेश्चन है आपके संख्यात्मक एवं मानसिक, इनको अगले वीडियो में देखेंगे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.